नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लास 11th English कोर का सेट वन model paper का कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूं। और दोस्तों ये सॉल्यूशन यदि आप देख लेते हैं तो आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न छूटेगा नहीं। कई सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा भी मैंने कुछ और मॉडल सेट करवाए हैं दोस्तों, उसे भी जा करके आप प्लेलिस्ट में चेक कर लें, देख लें। यदि सारा सॉल्यूशन को आप देख लेते हैं, मुश्किल से आपका चार से पाँच वीडियो है दोस्तों, ये सारे वीडियो अगर देख लेते हैं तो ये गारंटी आप मानिए कि आपका इंग्लिश कोर्स से एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना देर किए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। साथियों सबसे पहले जो आपका सेक्शन रहेगा वो पैसेज का रहेगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसे आप घर पे इजीली पढ़ लीजिएगा। चलिए सीधा क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। देखिए पहला जो आपसे प्रश्न पूछा गया है साथियों वो देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर है, who defeated the tyrant king of Yemen. मतलब कि जो यमन के राजा थे उनको कौन पराजित करता है, कौन डिफीट करता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, हातिम ताल्स ग्रेट ग्रैंडफादर। ठीक है, सेकेंड प्रश्न देखिए, Hatim Tai was the king of, जो हातिम ताई है वो कहाँ का राजा है? तो दोस्तों ये जो राजा है वो यमन का था। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए तीसरा जो प्रश्न आपसे पूछा गया है आप देख पा रहे होंगे, what happened after Hatim Tai was born, मतलब कि हातिम ताई का जब जन्म होता है तो क्या घटना घटित होती है। तो दोस्तों देखिए जब हातिम ताई का जन्म होता है ना तो एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है जो कि है आपका ही refuse to to take his feed, मतलब कि वो भोजन करने से, वो दूध पीने से इनकार कर देता है। ठीक है, चौथा देखिए, चौथा जो प्रश्न आपसे पूछा गया साथियों वो है, who were called to study the birth chart of Hatim, मतलब कि किसे बुलाया जाता है हातिम के जन्म कुंडली पढ़ने के लिए। तो दोस्तों देखिए ऑब्वियस सी बात है, किसी का जन्म कुंडली को पढ़ने के लिए किसको बुलाया जाएगा, तो एस्ट्रोलॉजर को। ठीक है, जो एस्ट्रोलॉजर होंगे उनको बुलाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, who took the charge of all the children born on the game on the same day as Hatim. तो यहाँ पे पूछा गया है कि uh, किनको चार्ज दिया जाता है, किनको ये जिम्मेवारी दी जाती है कि हातिम का जन्म जिस दिन हुआ था उसी दिन कितने बच्चों का जन्म हुआ है, इसको पता करने की जिम्मेवारी किसको दी जाती है। तो दोस्तों देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका D number, Hatim Tai's father. जो हातिम ताई के पिताजी हैं उनको ये जिम्मेवारी मिलती है कि हातिम का जन्म जिस दिन हुआ है उसी दिन कितने बच्चों का जन्म हुआ है वो ये जाकर के पता करें। ठीक है, अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है दोस्तों, abbreviation are freely used in, abbreviation का उपयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं? तो एब्रीविएशन का उपयोग हम लोग कहाँ पे करेंगे साथियों? नोट मेकिंग बनाते हैं तो एब्रीविएशन का उपयोग करते हैं, ये तो आपको भली भांति पता है ना। सातवां देखिए, which of the following is not a part of summary writing. Summary writing में क्या हम लोग यूज नहीं करते हैं? तो दोस्तों समरी राइटिंग के अंदर हम लोग जो है वो exact word from the text, जो आपका कहानी रहता है वो उसका एग्जैक्ट वर्ड का उपयोग हम लोग नहीं करते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। आठवां प्रश्न आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे साथियों। आठवां प्रश्न आपका है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ मैं। हाँ देखिए, what is the what is written at the beginning of an article, मतलब कोई भी जब आर्टिकल लिखते हैं तो उसका शुरुआत में क्या होता है। तो दोस्तों आर्टिकल का जो शुरुआत होता है उसके अंदर आपका मुख्य रूप से टाइटल होता है, शीर्षक होता है, ठीक है। बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नाइन देखिए, articles are not meant for, article जो है जिसका मतलब नहीं होता है, तो देखिए आर्टिकल जो है वो मुख्य रूप से लॉ बुक्स का हम लोग नहीं बनाते हैं, बाकी न्यूज़पेपर में आर्टिकल मिल जाता है, मैगजीन में मिल जाता है, जर्नल्स में भी मिल जाता है, ठीक है। दसवां देखिए दोस्तों, दसवां जो प्रश्न आपसे पूछा गया है आप देख पा रहे होंगे, which of the following is not a not a component of letter to editor, मतलब कि संपादक के पास में जब हम लोग पत्र लिखते हैं तो इसका हिस्सा इनमें से कौन सा नहीं है। तो टाइटल, ठीक है, जब लेटर टू एडिटर के पास में हम लोग पत्र लिखते हैं, संपादक के पास में, जैसे न्यूज़पेपर का संपादक हो गया, इनके पास में पत्र लिखते हैं तो टाइटल नहीं लिखते हैं, शीर्षक नहीं लिखते हैं, ठीक है। टाइटल कहाँ पे लिखा जाता है, आर्टिकल के अंदर, नोटिस के अंदर टाइटल लिखा जाता है, ठीक है। ग्यारहवां देखिए दोस्तों, ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया है कि in report writing narration of the report writing narration of the event is always written in, जो रिपोर्ट राइटिंग होता है दोस्तों उसमें नरेशन जो हम लोग लिखते हैं वो आ, कौन से टेंस के अंदर लिखते हैं, तो दोस्तों वो मुख्य रूप से आपका जो है वो सिंपल फ्यूचर टेंस में लिखा जाता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बारहवां प्रश्न देखिए, we should not include blanks in report writing. Report writing के अंदर हम लोग जो है वो क्या इंक्लूड नहीं करते हैं, तो दोस्तों रिपोर्ट राइटिंग के अंदर मुख्य रूप से हम लोग जो अपना पर्सनल कमेंट्स है, अपना व्यक्तिगत विचारधारा है, ये यहाँ पे हम लोग नहीं जोड़ते हैं, जो भी रिपोर्ट में एग्जैक्टली घटना घटित होता है उसी को लिखते हैं, ठीक है। देखिए तेरह जब प्रश्न पूछा गया दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, many teachers complain about the their students blanks days, मतलब कि बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे शिक्षक जो है अपने विद्यार्थियों के लिए कंप्लेन करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्या फिलअप करेंगे, कौन सा यहाँ पे जो वर्ड है वो फिलअप करेंगे दोस्तों। तो देखिए मुख्य रूप से यहाँ पे दीज हो जाएगा, these days, मतलब कि इन दिनों बहुत सारे शिक्षक अपने विद्यार्थियों के लिए कंप्लेन करते हैं, ठीक है। चौदहवां प्रश्न देखिए दोस्तों, चौदहवां जो प्रश्न पूछा गया है, Ravi is not at home, he blanks out playing football. तो देखिए दोस्तों ही के साथ में क्या लग जाएगा, तो ही के साथ में आपका जो उपयोग होगा दोस्तों वो आपका ईज होगा, ठीक है, ध्यान रखना है, ईज हो जाएगा, ठीक है। पंद्रहवां देखिए, पंद्रहवां पूछा गया है, if I were you I खाली स्थान not do it, अगर आप होते तो ये हम लोग कार्य नहीं करते। तो देखिए आई के साथ में क्या उपयोग करेंगे, आई के साथ में मुख्य रूप से वुड का प्रयोग किया जाता है, I would not do it, ठीक है। सोलहवां देखिए दोस्तों, सोलहवां प्रश्न आपसे पूछा गया है, देख पा रहे होंगे, choose the grammatically correct sentence for the given jumbled words. यहाँ पे आपको एक जम्बल्ड वर्ड दिया गया है, जैसे is expected to do every man his duty, इसको सही करके बताना है कि कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर होगा, ठीक है। Every man is expected to do to do his duty, मतलब कि प्रत्येक व्यक्ति जो है वो अपना ड्यूटी जो है वो एक्सपेक्ट करता है, आशा करता है।
और अपना वो जिम्मेवारी समझता है, ठीक है। देखिए सत्रहवां, which one of the following sentence is in the passive voice. इस चार सेंटेंस दिया गया दोस्तों, ये चारों में से आपको पता करना है कि कौन पैसिव वॉइस के अंदर है, ठीक है। तो देख सकते हैं कौन सा आपका पैसिव वॉइस के अंदर है। तो दोस्तों आप यहाँ पे अगर गौर कर पा रहे हैं तो आपका सत्रह का डी जो है वो पैसिव वॉइस के अंदर है। The room was cleaned by Sudhanshu, जो रूम है वो सुधांशु के द्वारा साफ किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न पूछा गया the correct passive voice of the the librarian gave me a book. जो लाइब्रेरियन है वो मुझे एक पुस्तक देता है, तो इसका देखिए पैसिव वॉइस क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इसका पैसिव हो जाएगा I was given a book by the librarian, ठीक है, मुझे लाइब्रेरियन के द्वारा एक पुस्तक दिया गया है। उन्नीसवां प्रश्न देख सकते हैं, what were the children taught at the village school, मतलब कि आ, जो चिल्ड्रन हैं, बच्चे हैं, उन्हें विलेज स्कूल में, ग्रामीण स्कूल में क्या सिखाया जाता है। तो दोस्तों ग्रामीण स्कूल के अंदर बच्चों को क्या सिखाया जाएगा, ऑब्वियस सी बात है प्रेयर करने के लिए सिखाया जाता है, ठीक है, प्रार्थना करने के लिए सिखाया जाता है। बीसवां प्रश्न देख पा रहे होंगे दोस्तों, what would the author's grandmother feed the sparrows with, मतलब कि जो लेखक की माता है वो स्पैरोस को क्या खिलाती है, स्पैरोस को क्या खिला खिलाएंगे दोस्तों गोरैया को, तो ब्रीड ब्रेड जो है वो खिला खिलाती है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। बीस का आंसर आपका ए नंबर हो जाएगा, ब्रेड खिलाती थी, ठीक है। इक्कीसवां प्रश्न देखिए दोस्तों, इक्कीसवां जो प्रश्न पूछा गया है, Khushwant Singh grandfather was an old man who use to wear, जो खुशवंत सिंह के दादाजी हैं वो क्या पहनते हैं, तो खुशवंत सिंह के जो दादाजी हैं दोस्तों वो क्या पहनेंगे, बिग टर्बन, ठीक है। टर्बन का मतलब जो ऊपर में सिर के ऊपर पहना जाता है ना, आप देख सकते हैं जो सिख कौम के लोग होते हैं वो क्या पहनते हैं, जो अपना सिर के ऊपर, ठीक है, उसी को टर्बन कहा जाता है, ये चीज़ ध्यान रखना है। बाईसवां देखिए, the length of the web walker was, जो वेब वॉकर था उसका लेंथ कितना था दोस्तों, तो देखिए उसका जो लेंथ था वो आपका तेईस मीटर के आसपास था, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। तेईसवां प्रश्न देखिए, तेईसवां जो प्रश्न पूछा गया है साथियों वो देख पा रहे what was whose Dozzell's last painting, मतलब इनका जो लास्ट पेंटिंग था वो क्या था। तो दोस्तों इनका लास्ट पेंटिंग जो है वो आपका a painting of a landscape, एक लैंडस्केप का पेंटिंग उनका लास्ट पेंटिंग था, ठीक है। अगला देखिए, who discovered Tut's tomb, मतलब कि जो टूट्स है उनका टॉम्ब यानी मकबरा का खोज कौन किया हुआ था। तो दोस्तों इनका जो मकबरा था इनका खोज जो है वो हावर्ड कार्टर के द्वारा किया गया था, ठीक है। इनका जो जहाँ दफनाया गया था ना, इनका जहाँ टॉम्ब बना था, इनका मकबरा बना था, इनका खोज कौन किया, हावर्ड कार्टर के द्वारा किया गया था, ठीक है, चीज़ ध्यान रखना है। अगला देखिए दोस्तों, अगला जो प्रश्न है, the cardboard shows the picture of, मतलब जो कार्डबोर्ड है वो किसका तस्वीर को दिखाता है दोस्तों। तो देखिए जो कार्डबोर्ड है वो मुख्य रूप से कवि की poet's mother and her two cousins, मतलब जो कवि की माता है और उनके दो कजिन्स हैं, दो बहनें हैं, चचेरी बहनें हैं, उनकी तस्वीर को ये कार्डबोर्ड शो करता है, ठीक है। अगला देखिए छब्बीसवां, what is the meaning of the phrase poem of the earth, जो आपका पोएम ऑफ द अर्थ कहावत है, इसका क्या मतलब है? तो दोस्तों इसका मतलब है rain gives the same pleasure to the earth as poem gives to the human, यानी कि जो कवि अपने आ, कहानी के द्वारा या फिर अपने कविता के द्वारा लोगों को जिस प्रकार से आनंदित करता है, उसी प्रकार से वर्षा ऋतु में जो वर्षा है वो पूरी पृथ्वी को आनंदित करती है, खुशमय बनाती है, ठीक है। सत्ताईसवां देखिए दोस्तों, सत्ताईसवां जो आपसे प्रश्न पूछा गया है, which month of the year is described in the poem the laburnum top, ठीक है। ये जो आपका कविता है दोस्तों, इसमें कौन से महीने का वर्णन किया गया है? तो ध्यान रखिएगा साथियों, इसमें मुख्य रूप से सितंबर मंथ का वर्णन किया गया है, ठीक है। अट्ठाईसवां देखिए, which what is hidden in an infant's face, मतलब कि एक बच्चा होता है उसके चेहरे में क्या छुपा हुआ होता है दोस्तों, तो उसके चेहरे में क्या छुपा रहेगा, उसके चेहरे के अंदर क्या छुपा रहता है, तो लॉस्ट चाइल्डहुड, ठीक है, उसका खोया हुआ बचपन, ठीक है। देखिए जब आप बड़े होते हैं वैसे वैसे आपका जो है वो बचपना खो जाता है और जीवन का सबसे जो महत्वपूर्ण हिस्सा होता है दोस्तों वो आपका बचपना ही होता है और कहीं ना कहीं लॉस्ट अपना चाइल्डहुड को खोने का दुख सबको होता है, ठीक है। आगे देखिए उनतीसवां प्रश्न है, according to the poem father to son who have lived in the same house for years, ठीक है। तो देखिए ये uh, इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो बी नंबर हो जाएगा। फादर एंड सन का ये कहानी का लाइन है, ठीक है, पोएम जो ये लाइन देख पा रहे हैं ये कौन सा कविता का है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है, फादर एंड सन का है, ठीक है। आगे देखिए सेंसुई लिटरली मीन, सेंसुई का मतलब क्या हो जाता है दोस्तों, सेंसुई का मतलब क्या हो जाता है, तो इसका मतलब होता है माउंटेन वाटर, ठीक है, पहाड़ में जो झरने या फिर नदी बहती है, इसका मतलब हो जाता है सेंसुई का, ठीक है। इकतीसवां देखिए, Tupelo is a boy of, Tupelo का जो उम्र है दोस्तों वो कितना था, तो ये आपको ध्यान रखना है कि टेपेलो का उम्र जो है वो आपका 16 वर्ष था, ठीक है। आगे देखिए professor Gaitonde entered Forbes building to meet his, मतलब जो प्रोफेसर गायतोंडे हैं वो इंटर करते हैं बिल्डिंग के अंदर किससे मिलने के लिए, तो दोस्तों ये जो है वो मुख्य रूप से अपने पुत्र से, अपने बेटे से मिलने के लिए इंटर करते हैं फॉर्ब्स बिल्डिंग के अंदर, ठीक है। तैंतीसवां देखिए, where did the narrator Nick Middleton meet Norbu, जो नरेटर है निक मिडल्टन वो नॉर्बो से कब मिलते हैं, मतलब कहाँ पे मिलते हैं, ठीक है, ये पूछा गया है। तो तैंतीस का देखिए कहाँ पे मिलते हैं, तो ये डार्चिन के अंदर जो है वो इनका भेंट होता है, मुलाकात होता है, ठीक है। चौंतीस का देखिए, what was Murad desire, Murad की क्या इच्छा थी, तो दोस्तों मुराद की इच्छा आपको भी पता होना चाहिए कि टू राइड अ हॉर्स, यानी कि घुड़सवारी करना उसकी प्रबल इच्छा थी कि वो घुड़सवारी करे, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए पैंतीसवां, the narrator daughters of mister S visit the address, जो नरेटर की डॉटर है वो कहाँ पे विजिट करती हैं, तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा A number, number forty six Marconi street, ठीक है, ये आपका एड्रेस दिया गया है, यहाँ पे विजिट करते हैं।
आगे देखिए, where did the Ranga go to study, मतलब जो रांगा है वो कहाँ पे पढ़ाई करने के लिए जाते हैं? तो देखिए ये आपको ध्यान रखना है, ये बेंगलोर के अंदर जाते हैं, ठीक है। सैंतीसवां देखिए, who was Einstein history teacher, मतलब आइंस्टीन की जो हिस्ट्री टीचर थी वो कौन थी? तो दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, आइंस्टाइन की जो हिस्ट्री टीचर थी वो कौन थी? तो वो आपका मिस्टर वरुण थी, ठीक है, ब्राउन, मिस्टर ब्राउन, ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, आगे जो आपका प्रश्न पूछा गया है आप देख पा रहे होंगे अड़तीसवां नंबर ब्लैंक्स है, उसके बाद वाज स्ट्रॉन्ग एंड डोमिनेटिंग, मतलब इन चारों में से कौन मजबूत थी और डोमिनेट, डोमिनेटिंग पर्सनालिटी की थी? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा मिस्टर फीटर फिट्जरलैंड, ठीक है, मिस्टर फिजरलैंड। आगे देखिए, Shahid suffered of which disease, जो शाहिद है वो कौन सी बीमारी से पीड़ित है? तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है कौन सी बीमारी से ये पीड़ित हैं, तो कैंसर के कारण से ये पीड़ित है, कैंसर बीमारी इनको हुआ है, ठीक है। चालीसवां और लास्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, who was Andrew Manson, Andrew Manson कौन थे? तो एंड्रू मैनसन जो है वो एक डॉक्टर थे, ठीक है। तो दोस्तों ये चालीसों प्रश्न मैंने आपको बता दिया, उम्मीद करता हूँ कि ये आपको बहुत अच्छे प्रकार से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई समस्या है, कोई क्वेरी है दोस्तों, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपके सारे सवालों का निश्चित तौर पर जवाब देने का प्रयास करूँगा। दोस्तों यदि ये वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। और दोस्तों मैं आपके लिए दो तीन वीडियो और लेकर के आऊँगा इंग्लिश के लिए, जो आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा और आपको एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट सफलता जो है वो दिलाने का प्रयास करेगा। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।